नमस्ते गाइस, जय हिंद। कैसे हो आप लोग सब। आज का जो ये वीडियो है ना, उसको चाहे आप लाइक करो या ना करो, बट उसको शेयर ज़रूर करना एंड जितने लोगों से हो सकता है उस उन लोगों के साथ शेयर करना, स्पेशली उन लोगों के साथ जिनको फाइनेंशियल क्राइसिस हुई है पिछले एक साल में। अगर आप लोग किसी ऐसे इंसान को जानते हो जो कि Below poverty line है या फिर जि, जिन लोगों के पास खाने पीने के भी पैसे नहीं है, तो आप ये वाले वीडियो में अब, अब मैं आपको जो कुछ भी बताऊंगा आप वो सब जो है उस इंसान को समझा के एनकरेज कर सकते हो कि भाई आप कैसे अपनी सिचुएशन को इम्प्रूव करो और आप कैसे Poverty लाइन से ऊपर आ सको। इस वीडियो में पहले तो मैं आपको एक छोटी सी स्टोरी बताऊँगा, उसके बाद मैं आपको उस स्टोरी से रिलेटेड पांच ऐसे पॉइंट्स बताऊंगा जो आपको हेल्प करेंगे Poverty लाइन से ऊपर आने में। अब क्योंकि आप लोग ये वीडियो देख रहे हो तो हो सकता है आप फ़ोन पर देख रहे हो या फिर लैपटॉप पे देख रहे हो या अपने स्मार्ट टीवी पे देख रहे होंगे ये वाला वीडियो, तो I can assume कि आप जो है या तो लोअर मिडिल क्लास फैमिली से हो या फिर मिडिल क्लास से हो या अपर मिडिल क्लास या फिर रिच कैटेगरी में आप बिलोंग करते होंगे। तो गाइस जो मैं आपको स्टोरी बताऊंगा ना वो एक इंस्पिरेशनल स्टोरी रहेगी एंड प्लस उसके जो पांच लेसन्स रहेंगे वो भी आपको इंस्पायर करेंगे आपको अपना भी लेवल बढ़ाने के लिए। आप ये मत सोचिएगा कि ये वीडियो केवल Below poverty line वाले लोगों को टारगेटेड है, बट ये भी है कि अगर मान लीजिए जैसे कुछ लोग होते हैं जो मिडिल क्लास बैकग्राउंड से हैं, जिनका ये होता है कि भाई हमें अपर मिडिल क्लास बनना है, या कोई लोअर मिडिल क्लास वाले होते हैं उनको होता है भाई हमें मिडिल क्लास बनना है। तो इस वजह से जो है ये वीडियो आपको ये भी इंस्पिरेशन देगा कि आप कैसे अपनी इनकम बढ़ाओ, कैसे आप अपनी एक जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है वो आप बढ़ा सकते हो। स्टोरी जो है दो लड़कों की है, एक पंद्रह साल का, एक तेरह साल का। ये जो दो लड़के थे ये एक ऐसी फैमिली के फैमिली में रहते थे, एक गांव में रहते थे एंड इनकी बहुत गरीब फैमिली थी। ये लोग Below poverty line थे। इनके फादर जो है मजदूरी करते थे, तीन सौ चार सौ रुपये पर डे का कमाते थे एंड उन पैसों का भी इनके फादर क्या करते थे भाई शराब में उड़ा दिया, बच्चों की एजुकेशन का कोई ध्यान नहीं देते थे, खाने पीने का ध्यान नहीं देते थे, अपनी वाइफ को मारते पीटते थे एंड ऑल those things. तो जो दोनों बच्चे थे वो काफ़ी परेशान थे इस चीज़ को लेके कि भाई हमें एजुकेशन भी नहीं हो रही है, प्लस हम लोग इतने गरीब हैं एंड ऑल those things. तो जो पंद्रह साल का लड़का था ना, उसने सोची कि भैया मेरे को इस सिचुएशन से बाहर निकलना है, तो I have to do something, मेरे को खुद से कुछ करना पड़ेगा, मेरे फादर कुछ नहीं कर रहे तो मेरे को खुद से कुछ करना पड़ेगा। तो उसने जो है थोड़ा अपना दिमाग लगाया, थोड़ा अपने गांव के बारे में सोचा, गांव में जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं उनको देखा, सब कुछ है। फिर उसने एक प्लान बनाया। अब वो प्लान क्या था वो मैं आपको बताता हूँ। उसके घर में जितनी भी शराब की खाली बॉटलें थीं जो उसके फादर ने छोड़ी थी, उसने वो सारी की सारी बॉटलें इकट्ठी करी एक थैले में और जो गांव में जो कबाड़ी वाला होता है उसके पास गया। तो कबाड़ी वाले ने बॉटलें देखी और उस लड़के को कहा कि भाई मैं आपको पच्चीस रुपये दे सकता हूँ इन बॉटलों के। लड़के ने कहा ठीक है मेरे को पच्चीस रुपये दो। लड़का पच्चीस रुपये लेके एक साइकिल के स्टोर पर गया। साइकिल की दुकान थी उनके गाँव में ही। वहाँ पर जो है साइकिलें तो बिकती थी बट साइकिलें किराए पर भी मिलती थी। तो वहाँ पे जो चाचा थे उनको बोला कि भाई चाचा साइकिल कितने की मिले मिलेगी, किराए पे चाहिए एक दिन के लिए। तो उन्होंने एक दिन का किराया बीस रुपये। तो उसने क्या करा, उसने बीस रुपये जो जो है बीस रुपये से साइकिल ली किराए पे, पाँच रुपये अपने पास रखे हैं बैकअप सेविंग वगैरह कुछ भी आप कहो। और वो साइकिल लेके निकला।
साइकिल लेके निकलने के बाद वो एक दूध की डेयरी पे गया। सुबह का ही टाइम था, तो दूध की डेयरी पे गया। दूध की डेयरी पे उसने बोला कि आपके यहाँ डिलीवरी वगैरह करने का कौन है, मतलब आपको कोई चाहिए बंदा डिलीवरी वगैरह करने के लिए? तो उनको तो रोज़ ही ज़रूरत पड़ती थी। तो उसके मालिक ने कहा कि हाँ मेरे को तो ज़रूरत पड़ती है, तुम तुम्हारे पास साइकिल है, सब कुछ है, तुम करना चाहोगे? तो उसने कहा कि हाँ मेरे को मेरे को करनी है। उसने बोला कि भाई ठीक है, आपको पूरे दिन में इतनी डिलीवरी करनी होगी, मैं आपको दिन के अस्सी रुपये दूंगा। उसने कहा ठीक है। अब ये लड़का क्या करने लगा कि बीस रुपये का सुबह साइकिल साइकिल का किराया देता था और अस्सी रुपये रोज़ कमाने लग गया उससे, दूध की डिलीवरी वगैरह करके। इन शॉर्ट वो साठ रुपये रोज़ के कमाने लगा। साठ में से वो बीस रुपये अपनी माँ माँ को दे देता था कि भैया लंच वंच वगैरह करने के लिए। दस रुपये का वो खुद कुछ रास्ते में खा खा लेता था, चाय बिस्कुट जो भी है। तीस रुपये उसकी सेविंग्स होने लग गई per month, sorry per day के हिसाब से। तीस रुपये पर डे के हिसाब से उसने रोज़ काम करा। उसके एक महीने के बाद नौ सौ रुपये आसपास इकट्ठे हुए। फिर उसके बाद उसने दूसरे तीसरे महीने काम करा, उसके अराउंड ढाई तीन हज़ार रुपये इकट्ठा हो गए। तीन चार महीने बाद वो दोबारा से उस साइकिल की दुकान पर गया और नई साइकिल कितने की है? उसने कहा कि दो हज़ार रुपये की आएगी। तो उसने दो हज़ार रुपये दिए अपनी जो भी उसकी तीन महीने की सेविंग्स थी उसमें से। उसने साइकिल ली और साइकिल लेके इस बार दूध की डेयरी पर नहीं गया, वो इस बार गया सीधा जो गैस सिलेंडर्स होते हैं ना, L P G L P G वाले जो सिलेंडर्स होते हैं, उनका जो एजेंसी होती है, वहाँ पे गया। उसने वहाँ पे बोला मेरे पास साइकिल है, सब कुछ है, मैं डिलीवरी करना चाहता हूँ, आप मेरे को कितने पैसे देंगे? उसने कहा मैं आपको डेढ़ सौ रुपये पर डे दे सकता हूँ, आपको ये इतनी इतनी जगह डिलीवरी करनी होगी। उसने कहा ठीक है। अब उसके पास जो है रोज़ के डेढ़ सौ रुपये बन रहे थे। डेढ़ सौ रुपये में से वो तीस चालीस रुपये अपनी मदर को देता था, दस बीस रुपये अपने लिए रखता था, सौ रुपये रोज़ के बचाने लगा। तो तीन हज़ार रुपये महीना वो यहाँ पे सेविंग करने लगा। तीन हज़ार कभी कभी ढाई हज़ार हो जाता था। करते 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 उसके पास एक डेढ़ साल में अराउंड तीस पैंतीस हज़ार रुपये की सेविंग्स हो गई। अब फिर उसको किसी ने बोला कि भाई ये पास का जो शहर है वहाँ पे कोरियर वाले होते हैं, तो कोरियर वालों की बहुत ज़रूरत होती है और वो लोग जो है दस हज़ार रुपये महीने का देते हैं। तो इसको बड़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी लगी वो। इसने क्या करा, इसने वो साइकिल जो है अपने भाई को दी और अपने भाई को उस पर गैस एजेंसी पे लगा दिया कि अब तुम जो है ये लो मेरी साइकिल और गैस एजेंसी पे वही काम करो जो मैं करता था। और इसने तीस हज़ार रुपये की जो है स्कूटी खरीदी। स्कूटी खरीद के कोरियर कंपनी में लग गया, वहाँ पे दस हज़ार रुपये कमाने लगा ये मंथली। करते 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 उसके बाद फिर एक ऐसा टाइम आया कि इसके भाई ने भी स्कूटी खरीद ली, वो भी कोरियर कंपनी में लग गया। अब जो दोनों भाई थे उन्होंने विद इन दो से ढाई साल फैमिली को जो है Below poverty line से लोअर क्लास में लेकर आ गए वो, मतलब एक स्टेप आप ऊपर आ गए, अब आप Poverty लाइन से नीचे नहीं हो। और दोनों भाई जो हैं दस दस बारह बारह हज़ार रुपये महीने का कमाने लगे। उन्होंने एक दो साल नौकरी करी, उसके बाद उनको पता लगा कि भैया ऐसे ऐसे रेस्टोरेंट है वहाँ पे डिलीवरी करनी होती है, बट आपको बाइक चाहिए। तो उन्होंने स्कूटी बेच के अपना जो भी सेविंग्स थी एक डेढ़ साल की, उससे उन्होंने बाइक ली। बाइक ली, उसके बाद फिर उन्होंने वहाँ की डिलीवरी शुरू करी, उनमें उन, उन उसमें उनको पंद्रह हज़ार रुपये मिलने लगे। फिर वो एक पिज़्ज़ा शॉप पे लग गए जहाँ पे उनको बीस हज़ार रुपये महीना मिलने लग लग गए।
ऐसे करते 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 एक उनकी ऐसी स्टेज आई कि जब उन दोनों भाइयों को लगा कि अब हमारी दोनों की इनकम चालीस पचास हज़ार रुपये महीना है, अब हम इसी शहर में एक टू बी एच के घर ले लेते हैं लोन पर। ऐसे करते करते उन्होंने जो है लोन पे घर लिया, लोन की किश्त पे करते रहे। उसके बाद सेविंग्स कर करके पहले एक भाई ने गाड़ी खरीदी, फिर दूसरे भाई ने गाड़ी खरीदी, फिर उन्होंने टैक्सीज चलाई। उसके बाद जब ये कैब सर्विस देने लग गए, इनकी और सेविंग्स हुई, और सेविंग्स होने के बाद इन लोगों ने क्या करा, इन लोगों ने एक एक कैब और ख़रीदी, फिर एक ड्राइवर को हायर करा। पहले एक को करा, फिर दो तीन चार, ऐसे करते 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 उन्होंने अपनी एक फ्लीट बना ली धीरे धीरे करके। तो within ten to twelve years ये फैमिली जो कि Below poverty line थी, ये एक अपर मिडिल क्लास फैमिली बन गई जो कि खुद अपना एक कैब का बिजनेस चला रही है। अब ये स्टोरी वैसे तो दो हज़ार पाँच छः के आसपास की है, बट एग्जैक्टली मेरे को ये नहीं पता लग पाया कि ये स्टोरी कौन से गाँव की थी, कहाँ की थी। अब बात आती है कि पांच ऐसी चीज़ें जो आप इस स्टोरी से सीख सकते हैं जो आपको हेल्प करेगी अपना फाइनेंशियल जो आपका लेवल है उसको बढ़ाने में। पहली चीज़, अपना माइंडसेट आप चेंज करें। माइंडसेट चेंज आपको कैसे करना है कि गवर्नमेंट पे जो है ना रिलाई करना या फिर ये सोचना कि भाई नहीं गवर्नमेंट आके सब कुछ करेगी, वो छोड़ दीजिए। क्योंकि देखिए गवर्नमेंट चाहे कोई भी आ जाए, मैं यहाँ पे किसी एक पर्टिकुलर गवर्नमेंट की बात नहीं कर रहा हूँ, गवर्नमेंट चाहे कोई भी आ जाए, आप पिछले सत्तर साल में देख लो, हर कोई गवर्नमेंट ये बात बोलते हैं हम गरीबी हटाएंगे, गरीबी हटाएंगे एंड ऑल those things. हटे क्या अभी तक गरीबी? नहीं। तो हम पूरी तरीके से गवर्नमेंट पे रिलाई नहीं कर सकते हैं। तो इसलिए आप चाहे किसी भी लेवल पर हो, आप हमेशा ये उम्मीद मत रखो कि सरकार आके हमारे लिए कुछ करेगी। अब ये जो लड़का था, अगर ये ये सोचता कि नहीं नहीं सरकार की जो गरीब योजना होती है वो आएगी हमारे पास, वो हमें हेल्प करेगी, वो हमें फाइनेंशियली हेल्प करेगी, वो हमें गांव से शहर में लेकर आएगी एंड ऑल that, तो कुछ नहीं होता। तो उसने सब चीज़ें अपने हाथ में ली, धीरे धीरे करके कैसे वो कहानी बीस रुपये से शुरू हुई और कैसे एक अच्छे बड़े कैब बिजनेस में कन्वर्ट हो गई, वो आपको मैंने बता ही दिया है। दूसरा पॉइंट आता है where there is will there is a way. अगर आपने ठान लिया है कि भाई आपको कुछ ना कुछ अच्छा करना है, तो आपके पास आप ढूंढने निकलोगे तो आपको रास्ते मिल जाएंगे। आपको जो है ये सोचना पड़ेगा कि मैं इस चीज़ को कैसे कर सकता हूँ। आपके मन में एक वो कन्विक्शन आनी चाहिए, एक वो इच्छा शक्ति आनी चाहिए कि हाँ मेरे को अपनी इस सिचुएशन को ठीक करना है। उस लड़के के मन में ये चीज़ आई कि भैया मैं गरीब परिवार में रह रहा हूँ, मेरे फादर कुछ सेविंग नहीं कर रहे हैं, शराब में उड़ा रहे हैं पैसा वॉटेवर, तो मेरे को जो है मेरे को इस सिचुएशन से खुद भी बाहर निकलना है, अपने भाई को भी बाहर निकालना है, अपने फैमिली को भी बाहर निकालना है। तो उसने रास्ते देखने स्टार्ट करे, उसने देखा मेरे आसपास क्या चीज़ें हैं जिससे मैं अपनी सिचुएशन इंप्रूव कर सकता हूँ। तीसरा पॉइंट होगा क्रिएटिविटी। अब ये जो मैंने आपको पूरी स्टोरी बताई, इसमें आपको क्रिएटिविटी भर भर के दिखेगी कि एक गरीब घर का लड़का, उसको अचानक से आया कि भाई शराब की जो खाली बोतलें पड़ी हैं उससे मैं अपना काम शुरू करूं, उससे मैं पैसे कमाना स्टार्ट करूं। उसको बेचा, उससे साइकिल लेकर आया और फिर पूरा उसने जो प्लान बनाया कि भाई साइकिल से डिलीवरी करूंगा, डिलीवरी से इतने पैसे आएंगे, और फिर उसके बाद जब साइकिल मिल गई तो उसके बाद गैस एजेंसी, गैस एजेंसी, फिर कोरियर कंपनी। तो ये सारी जो चीज़ें हैं ये क्रिएटिव माइंड का कमाल है।
क्रिएटिव माइंड के लिए ज़रूरी नहीं है कि आप जो है बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे हों या कुछ भी हो। अपने आसपास अगर आप देखोगे तो और क्रिएटिवली अगर आप सोचोगे आपको बहुत अपॉर्चुनिटीज़ मिल जाएंगी जिससे आप अपनी फाइनेंशियल सिचुएशन अच्छी कर सकते हो। चौथा पॉइंट होगा सोल्यूशंस पे फोकस करिए, प्रॉब्लम्स पे फोकस मत करिए। सिंपल सी बात है गाइस, उस लड़के ने केवल ये देखा कि मेरे पास सोल्यूशन क्या है, ये नहीं कि वो रोता रहा कि अरे मैं गरीब हूँ, अरे मेरे फादर शराब पीते हैं, ये है वो है फलाना ढिमका, कुछ नहीं, नथिंग। उसने कहा ठीक है ये मेरी सिचुएशन है, what are the solutions that I have. उसने ये देखा मेरे पास क्या क्या सोल्यूशंस है, उसको ये सोल्यूशंस मिले कि हाँ भाई मैं बॉटल बेच के ये सब कर सकता हूँ, तो उसने वो चीज़ करी। उसमें वो आगे बढ़ता गया बढ़ता गया बढ़ता गया एंड उसने फिर धीरे धीरे अपनी फैमिली को Below poverty line से मिडिल क्लास, पहले तो लोअर क्लास में, फिर मिडिल क्लास, फिर अपर मिडिल क्लास में वो ले आया। फिफ्थ पॉइंट, और ये होगा पेशेंस रखना। अब ये जो मैंने आपको पूरी स्टोरी बताई, ये Below poverty line से अपर मिडिल क्लास आने में दस से बारह साल लगे, मान के चलिए आप। ये कोई गेट रिच क्विक स्कीम नहीं है, पैसा कोई एकदम से नहीं कमाया जाता, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, बहुत आपको पेशेंस रखनी पड़ती है। मैंने आपको पूरी स्टोरी बताई बताई दी है कि कैसे कैसे धीरे धीरे करके उस बंदे ने अपना लेवल बढ़ाया है। तो इस वजह से जो है आपको पेशेंस रखनी पड़ेगी। ऐसा कुछ नहीं हो सकता कि भाई मैं आज सोचूं कि मैं करोड़पति बन जाऊं कल ही मैं बन जाऊंगा, या मैं आज सोचूं कि मैं Below poverty line से मिडिल क्लास में आ जाऊँ तो मैं एकदम से हो जाऊँगा। आपको मेहनत करनी पड़ेगी और धीरे धीरे आपको बढ़ना पड़ेगा। इस लड़के ने भी शुरुआत में बहुत मेहनत करी, एक भी दिन की छुट्टी नहीं ले रहा, तीस तीस दिन पूरा डिलीवरी कर रहा है, उसके बाद ऐसी गैस एजेंसी में भी पूरी डेडिकेशन के साथ काम कर रहा है। तो ये सब चीज़ें आपको करनी पड़ेंगी, पेशेंस तो रखनी पड़ेगी, साथ में आपको एक फोकस माइंड भी रखना पड़ेगा कि भाई हाँ मेरे को अपनी सिचुएशन से बाहर निकलना है। तो गाइज़ ये पांच पॉइंट्स थे जो मैंने इस स्टोरी से आपको समझाने की कोशिश करी है। जो मैंने वीडियो बनाया ना, इस वीडियो को बनाने का मेन मेरा रीज़न ये था कि मैं मैं बहुत दिनों से परेशान था इस बात को लेके कि हमारे देश में अब साढ़े सात करोड़ लोग ऐसे हैं जो पिछले एक साल में वापस Poverty लाइन से नीचे आ गए हैं। तो मेरे को था कि मेरे को कोई ऐसा वीडियो बनाना है जिससे मैं किसी भी तरीके से उनकी मदद कर सकूं। आप जो लोग भी ये वीडियो देख रहे हो ना, आप अपने तरह से जैसे भी उन लोगों को इस वीडियो का कंटेंट बता सकते हो, दिखा सकते हो, आप वो करने की कोशिश करिएगा। तो I hope guys ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो, और कुछ आपको ऐड करना हो तो प्लीज़ कमेंट करिएगा। Like this video, share with all your friends. Thank you for watching the video.